सप्ताह के कुछ ऐसे दिन होते हैं जहाँ पे हमको काम करने में थोड़ा सा एक डर सा डर लगता है। कभी कभी किसी को ऐसा लगता है जैसे मंगलवार को कोई काम किया वो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा अनलकी होगा या फ्राइडे मेरे लिए बहुत अनलकी है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है, आप ये छोटा सा उपाय करिए, देखिए किस तरह से आपको ये सातों दिन आपके लिए लाभदायक और आपके लिए योग कारक बन सकता है। मंडे का अगर दिन आपको चूज़ करना पड़े और उस दिन कोई इंपॉर्टेंट काम करना पड़े तो सुबह सुबह हो सके तो कच्चे दूध से अपने हाथ धो लीजिए। देखिए किस तरह से आपको मंडे सक्सेसफुल लग देता है। ट्यूसडे को कोई दिन अगर आपके लिए अनलकी हो और उस ट्यूसडे को आपके लिए लकी बनाना हो तो सुबह सुबह उठ के थोड़ा सा गुड़ खा लीजिए। बुधवार का दिन अगर आपको लकी बनाना है तो ग्रीन कलर का जो मग आता है वो आप बर्ड्स को खिला दीजिए। अगर गुरुवार का दिन अगर आपको लकी बनाना है तो स्नान के, आपके स्नान के पानी में थोड़ा सा हल्दी डालिए और उसके बाद स्नान करिए। फ्राइडे आपके लिए लकी बनाना है तो दही आप अपने पानी में डालिए, उसके बाद स्नान करिए। शनिवार को अगर आपके लिए लकी बनाना है तो शिव जी के अरगिया में सरसों के तेल से उसका अभिषेक करिए। देखिए शनिवार आपके लिए किस तरह से लकी बन जाता है। और अगर संडे को लकी बनाना बनाना चाहते हैं तो सुबह सुबह सूर्योदय में अगर आप जल चढ़ाते हैं तो कुमकुम डाल के फिर आप जल चढ़ाइए। देखिए किस तरह से संडे आपके लिए लकी बनता है। कल मैं लाइव आने वाली हूँ, अपने क्वेश्चंस रेडी रखिएगा। कल मिलते हैं छः बजे, तब तक के लिए हरिओम।